हेलो गाइज आप देखरें फ्रेयाज टेक तो गाइज आज के मेरे टोपिक है कि आप फर्स्ट ब्लोग को कैसे इडिट कर सकते हैं तो वीडियो को सुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दें तो चलिए वीडियो हम लोग अब स शुरू करते हैं तो गाइज आप क्याइन मास्टर को ओपिन कर लिजे और देकिए अभी ओपन हो रहा है तो ओपन करके आपको जो पहले 10 सेकेंड के वीडियो को click चलाना पड़ता है तो मैंने पहले से select कर लिया है तो आप 10 सेकेंड को पहले edit किजे तो देखिए ये मेरा पहले का है अभी मेरा 10 सेकेंड का है तो चलिए मैं इसको edit करता हूँ आप इस पर click करके और यहाँ पर आप filter में आ जाएए और filter में आने के बाद आप cold CO2 पर इस पर click कर दीजिए और click करने के बाद आप back हो जाएए और back होने के बाद फिर आफ adjustment पर आ जाएए इस पर और इस पर आने के बाद आप अपने हिसाब से contrast को कुछ बढ़ा लीजिए और saturation को और vibration को भी अपने हिसाब से बढ़ा लीजिए देखिए अपने हिसाब से बढ़ा लीजिए तो आप लोग अपना हिसाब से बढ़ा लीजिएगा अब गाईज और मैं आपको बता रहा हूँ कि अब फेस वाला कैसे इडिट किया जाता है तो देखिए यह मेरा फेस वाला है अभी फिलाल तो चलिए मैं इसको भी इडिट करको बताता हूँ आप लोग को तो सबसे पहले इस पर क्लिक किजिए और क्लिक करने के बाद आप लोग फिल्टर पर आ जाएए और फिल्टर पर आने के बाद कोल्ड पर क्लिक किजिए इस पर CO2 इस पर कर दिजिए क्लिक और आप बैक हो जाएए बैक होने के बाद सिंपल सी आप एड़ेस्टमेंट पर आ और adjustment पर आने के बाद contrast को हलका सा बढ़ा दीजिए अपने हिसाब से और saturation को भी बढ़ा दीजिए और wind brass को भी बढ़ा दीजिए अपने हिसाब से इसको देख लिजिएगा कि आपको किस परकार कि suitable होता है तो देखिए मेरा इस तरह का है इसमें ज्यादा लाइटिंग हो गया है तो मैं फिर से जाऊंगा एड़ेस्टमेंट पर और यहां पर सेचुरेशन को कम कर लेते हैं और वाइब्रेस को भी इसको भी कम कर लेते हैं तो गाइज अपने हिसाब से इसको सेटल कर दिजिएगा तो गाइज फाइनली इडिट हो किया है तो आप लोग फर्स्ट ब्लोग को इस परकार से इडिट करके डालिएगा तो मैं वादा करता हूँ कि एक घंटा में आपको अच्छा रेस्पॉंस मिलेगा तो गाइज वीडियो को पसंद आया हो तो अपलेट वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें